Hello everyone, welcome to my YouTube channel Neera sweet recipe. आप लोग कैसे हैं? आप लोग स्वस्थ होगे, मस्त होगे। आप लोगों का मेरे चैनल में स्वागत है। आप लोग आइए और वीडियो को देखिए, वीडियो को फुल वॉच कीजिए। चलो बनाते हैं आज की रेसिपी, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। ये मेरी टू रोटी हैं। आप लोग बासी ले सकते हैं या ताज़ी ले सकते हैं, नॉर्मल रोटी से भी बना सकते हैं। ये एक रोटी लेंगे। अब इसे छोटे छोटे नन्हे नन्हे छेद करेंगे, होल जैसे, इस पेन की मदद से। ऐसे सारे में आप एक फोक से भी कर सकते हैं, जो चाउमीन वाला होता है, चम्मच। ऐसे सारे में अच्छे से करेंगे। ये आप लोग पूछोगे किस लिए कर रही हैं, इससे रोटी फूलेगी नहीं और अच्छे से फ्राई हो जाएगी। इसे हमें फ्राई करना है ऐसे। देखिए आप लोग सारे में मेरे हो गए हैं अच्छे से। अब एक कढ़ाई रखे हैं, कढ़ाई में ऑयल हीट हो गया है। अब इसी में अपनी रोटी तलेंगे ऐसे। सच में ये रेसिपी बहुत मस्त बनती है। आप लोग एक बार बनाओगे, बार बार बनाने का आप लोगों का दिल करेगा। आपके बच्चे बड़े शौक से खाएंगे। अब इसे अच्छे से तलेंगे, ऐसे हिलाते हिलाते इधर उधर ऐसे। अब इसे टर्न करेंगे, इधर उधर पलट देंगे अच्छे से ऐसे। देखो कितनी क्रिस्पी हो गई है मेरी रोटी ऐसे। फिर इसे इधर उधर हिलाएंगे इसी प्रोसेस से। और ये एक और ज़रूरी बात, आप ऐसे भी टोमेटो केचप लगा के खा सकते हैं। ये रोटी बहुत मस्त लगती है, जैसे पापड़ नहीं होते हैं शादियों में बनते हैं, वैसे ही क्रिस्पी लगते हैं, बहुत बहुत मस्त। आप लोग एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। अब इसे निकाल लेंगे ऐसे। देखिए कितनी मस्त है, बहुत क्रिस्पी है रोटी मेरी। ये देखिए सेम उसी प्रोसेस से ये रोटी भी अपनी तल लेंगे। ऐसे इसको हिलाएँगे इधर उधर, ऐसे हिला हिला के पकाएँगे। ऐसे ये दोनों मेरी रोटी तल गई हैं। देखिए कितनी क्रिस्पी लग रही हैं, प्यारी सी। आप लोग ऐसे खाइए, बहुत मस्त लगती हैं। लेकिन हम इसे थोड़ा इसे गार्निश करके दिखाएँगे, आप लोगों को रेसिपी बनाएँगे रोटी की। अब एक रोटी लिए हैं, वही क्रिस्पी सी, इस पर केचप लगाएँगे। आप लोग पिज़्ज़ा सॉस भी लगा सकते हैं, मैं केचप लगा रही हूँ। ऐसे सारे में अच्छे से लगाएँगे। ऐसे कम ज़्यादा अपने तरीके से आप लोग कर सकते हैं। ये मेरा केचप लग गया है। अब ऐड करेंगे, अब मेयोनीज़ लगाएँगे। आप लोग मेयोनीज़ की जगह पे चीज़ भी लगा सकते हैं, बहुत टेस्टी होती है। ऐसे ये भी बहुत टेस्टी होती है। इसे ऐसे लगाएँगे, कम ज़्यादा अपने तरीके कर लीजिएगा। ऐसे अब इसे एक स्पून की मदद से फैलाएँगे। आप लोग हैंड से भी कर सकते हैं। ऐसे ये सच में बहुत टेस्टी लगती है मेयोनीज। ऐसे सारे पे अच्छे से कवर करेंगे। ऐसे ये मेरी कुछ सब्जियाँ हैं, जैसे प्याज है, टमाटर है, इसे भी इसी में ऐड करेंगे, इसे लगाएँगे। आप लोग सैलेड भी खाते हैं, इसी प्रोसेस से ये पिज़्ज़ा बनता है रोटी से। आप लोग रोटी का पिज़्ज़ा ज़रूर बनाइएगा, बहुत टेस्टी बनता है। ऐसे इसी प्रोसेस से सारे में लगाएँगे एक एक करके। ऐसे अब प्याज लगाएँगे, ऐसे सारे में अच्छे से लगा लेंगे। इसी प्रोसेस से और लगाएँगे। ये देखिए इधर भी लगाएँगे टोमेटो। अब ये सारे में लग गया है। आप लोगों को मैदे के पिज़्ज़ा की रेसिपी चाहिए तो आप लोग आइकन बटन पे क्लिक करें, आपको pizza की रेसिपी मिल जाएगी।
ये और थोड़ी लगाएँगे मेयोनीज। ऊपर से ग्रीन चिली का केचप ऐड किए हैं। अब ऐड करेंगे मेयोनीज। थोड़ी इसकी गार्निश करेंगे और प्यारा सा पिज्ज़ा लगे देखने में, खूबसूरत। ये देखिए, अब ये बन के रेडी है भाई विधिवत। अब चलते हैं अगली प्रोसेस। कढ़ाई रखेंगे, कढ़ाई को हीट हो जाने देंगे थोड़ी देर और उसके बाद अपना पिज्ज़ा रखेंगे इसी पे थोड़ी देर के लिए। अब इस पे ऐड करेंगे मैगी। ये मैंने अच्छे से पहले बना लिए हैं, आपको वीडियो में नहीं दिखाए हैं क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा हो जाता, फिर आप लोग कहते बहुत बड़ा हो गया वीडियो। अब इसे भी ऐड करेंगे। आप लोगों को मैगी पसंद है तो ऐड करिएगा, वरना स्किप कर दीजिएगा। मेरे यहाँ तो सभी को पसंद है मैगी। वैसे तो मैगी सभी को पसंद होती है। अब आप डालना चाहते हैं तो डालिएगा, वरना स्किप कर दीजिएगा। ये एक प्लेट इस पर ढक देंगे। बस इसे थोड़ी देर ही पकाएँगे। गरम करना है मैं थोड़ा सा। ये मेरा गरम हो गया है अच्छे से। अब इसे एक प्लेट पे निकाल लेंगे। ऐसे एक स्पून की मदद से। ये देखिए, वाव, बन के रेडी है। अब इसे एक प्लेट पे रखेंगे या थाली पे। अब इसको इससे फिर दूसरे पे रखेंगे। ये देखिए, अब बन के रेडी है। आप लोग देखिए कैसा लग रहा है प्यारा सा मेरा रोटी से पिज्ज़ा। रोटी के सभी के घर में बनती हैं। आप लोग इसे बना के अपने बच्चों को, अपने फैमिली में सभी को खिला सकते हैं। सच में ये बहुत मस्त बनता है। मेरे कहने पे एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। ये बहुत टेस्टी है, बहुत बहुत यमी है। पिज़्ज़ा तो भाई सभी को पसंद है। आप लोग मेरे तरीके से बनाइएगा। आप लोगों को मार्केट जाने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग घर पे बनाइए और अपने फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। से तो पिज़्ज़ा सभी को पसंद है। एक बार रोटी का पिज़्ज़ा बना के देखिए, बहुत टेस्टी बनता है। बड़े तो बड़े, इसे छोटे भी चट कर जाएँगे, पूरी प्लेट चट कर देंगे। बाहर से तो अपने घर पे बना ले, बहुत अच्छा होता है। साफ़ सुथरा अपने घर पे बनाइए, बिना कोई झंझट के आपके एक पैसे भी नहीं खर्च होंगे और पिज़्ज़ा भी खा सकते हैं बना के, वो भी बहुत मस्त।
आपको रोटी की न्यू न्यू रेसिपी चाहिए तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये वीडियो पसंद हो तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए। हमेशा की तरह सिर्फ तीन चीज़, like, share and subscribe. Thanks for watching.